तो पहले पेपर फाड़ दोगे फिर उत्तर लिखोगे सब प्वेशन नमर याद हो जाएगा बहुत बड़ी बात है आपको फिर सिखा दिया जाएगा आईए अब धनावेशित की बात कर रहे तो मैंने कहा हमने कौन सा एक्जामपल लिया बावो सोडियम का आईये लिखते हैं यहां प्रोटाण सर आप Neutron नहीं लिख रहें तो Neutron पर कोई आवेस होता ही नहीं है तो बावी परमाडू के आवेसित होने में Newton का कोई योगदान नहीं है इस सर ली हम उसको नहीं लिख रहे है बहुत अच्छा बाभू, बोल है वीडियो की थे बाभू है, आधि बाभू, घर पे चिल्ला-चिल्ला के लिखो घर वाले भी पागल हो जा है, मम्मी प्रोटान लाईए, मम्मी इलेक्क्तरॉन लाईए, ना नुद्धे सब्सच्वराइ, प्रोटान बराभार रोटी, इले कि आप लोग बाबू अच्छे से पढ़ रहे हों घर पे भी मुस्कुरा रहे हों आपकी स्माइल है अर्शुरेस क्लासिक का कानना है बाबू पढ़ाई कैसे होती है इसमाइल करते हुए अगर पढ़ाई करते हुए इसकर चेहरे पर इसमाइल ना आ है मत पढ़ो कोई फायदा हुए दा ओ काम करने से कोई फायदा नहीं जिसमाइल ना है पढ़ाई का मतलब यते हैं इसमाइल आ है फिर इस कमेश्ट्री मैथ कप पढ़ ज्ञान सुनिएगा ठीक है मैंने एक बाद सिखा दिया कि नाविक से प्रोटान और नीट्रान को निकाला मुस्की ली रहे मतलब नाविक से प्रोटान को निकाला नहीं जा सकता नहीं नाविक में प्रोटान को डाला जा सकता है अर्थात नाबिक में प्रोटान की संख्या कभी बदलती नहीं है आईए बाबू, बताइए प्रोटान सूडियम की बात कर रहे है प्रोटान कितना है बाबू, 11 इलेक्ट्रान कितना है बाबू, 11 कैसा लगा, अब देखिए तुम लोग जान रहे हो बाबू सर क्या जान रहे है कि हम लोग प्रोटान की संख्या को न घटा सकते है न बढ़ा सकते है लेकिन परमारू में इलेक्ट्रान को बाबू इसमें डाल भी सकते है और यहां से बाबू इसकी कच्छा से इलेक्ट्रान को बाहर भी निकाल सकते है किसको इलेक्ट्रान घूम रहा है ना आवारा है ना जो घूमते उसे क्या करते हैं आवारा और आवारे लोगों को घर वाले कब लात मार के भगा दे पता नहीं चलता अब कब लात्मार के बाबू घर बुला ले पता नहीं चलता इलेक्ट्रान भी आवारा आदमी तो गुसा गए पापा तो लात्मार क्या किये भागा दिये निकाल भाग जो मेरे घर से खुस हो गए मालो कोई काम कर दिये पापा को बाला पुतला ले आओ बेटा घर में तो इलेक्ट्रान क्या है बाबू आवारा और आवारे लोग की कोई जट नहीं है जब मनतब लात्मार के घर से बाहर निकालो जब मनतब घर बुलाओ इसका क्या मतलब है बाबू फिर इसमें मतलब इलेक्ट्रान को हम इंसर्ट करा सकते हैं और इसमें से बाहर निकाल सकते हैं मतलब परमाडों में इलेक्ट्रान डाल सकते हैं अर्थाथ पर्माडू में इलेक्ट्रानों की संख्या को बढ़ा सकते हैं और पर्माडू में इलेक्ट्रानों की संख्या को घटा सकते हैं तो सुन लो बाभु ध्यान से ये बात हो रही है उस जमाने की पहले पहले मतलब सुरू में आजनम अच्छे सुन लिए आप लोग आईए यह पहले की बात है तो सुरू सुरू में प्रोटान कितने है इलेक्ट्रान कितने है 11 अब बाद की बात कर रहे है बाद में कुछ समय के बाद क्या हुआ कुछ समय के बाद अब बताओ प्रोटान की संख्या घटेगी की बढ़ेगी तो प्रोटान की संख्या न घट सकती है प्रोटान की संख्या न बढ़ सकती है पहले भी 11 था बाद में भी 11 होगा लेकिन यहाँ बोलो हीरो बढ़ भी सकता हो घट सकता है एक बार हम घटा कर देखेंगे एक बार हम बढ़ा कर देखेंगे तो मैं यहाँ electron को क्या करने जा रहा हूँ घटाने जा रहा हूँ मतलब मैं घटाने मतलब पहले कितना था इक ग्यारा घटाने मतलब मैंने एक electron क्या किया निकाल दिया कितना मेरे hero एक समझे मैं लगा रहा हूं minus 1 ए बाबु अगर लिखा है minus 1 इसका क्या मतलब हुआ मैंने एक परमाड़ों के कच्छा से एक इलेक्ट्रान क्या किया निकाल दिया तो अब कितने इलेक्ट्रान हो गए दस समझेगा लाइफ इंज्वाई करिएगा ठीक फिर से आपको पता है प्रोटान की संख्याना घड़ सकती है प्रोटान की संख्याना बढ़ सकती है लेकिन इलेक्ट्रान की संख्या घड़ भी सकती है और बढ़ भी सकती है तो एक बड़ इलेक्ट्रान की संख्या घटाएंगे और एक बड़ इलेक्ट्रान की संख्या किया निकाल दिया क्या किया निकाल दिया ध्यान सुनिए माइनस का मतलब क्या होता है निकालना माइनस का मतलब क्या होता है निकालना माइनस वर मतलब एक इलेक्ट्राण निकल गया इलेक्ट्राणों किसंख्या कम हो गई पहले 11 था अब 10 हो गई तो इलेक्ट्रानों के संख्या कम हो गई की अधिक हो गई अब कम हो गई clear हो गया तो simple क्या संजे यदि बाबु किसी परमाडू से इलेक्ट्रान निकालोगे तो इलेक्ट्रान कम हो गई की अधिक हो गई तो बोलोगी इलेक्ट्रान कम होगा सिखा पा रहे हैं बोलो मेरे इडो आगे चलते हैं अब देखिए अब आवेस की बात करते हैं ध्याद सुनिएगा एब आब किसकी बात करते हैं आवेस एक प्रोटान पर कितना आवेस होता है प्लस इ तो बताओ 11 Πρωτον पे कितना अवे सुलगा प्लस 11 E प्लस 11 E मझा या प्लस 11 E प्लस 11 E स्अरी से इलेक्ट्रानों की संख्या कितनी है 10 कम है कि अधिक है पहले 11 था अब कितना है 10 इलेक्ट्रान पहले से क्या हो गए कम कम होने का मतलब electron निकाला गया है electron दिया गया है electron निकाला गया है तो बावू एक electron पे कितना मेरे hero माइनस e 10 electron पर आवेस minus 10 e परमाडु में ध्यान से पहले 11 थे पहले proton 11 था electron 11 था अब मैंने क्या किया एक इलेक्ट्रान क्या किया निकाल दिया प्रोटान के संख्या कभी न बदलती नहीं है तो बाबु अब 11 प्रोटान हो गए कितना निकाले इलेक्ट्रान एक 10 क्या हो गए इलेक्ट्रान तो अब बाबु ज्यान से इलेक्ट्रान क्या हो गया कम एक पर आवेस, प्लस ही, तो आवेस, प्लस 11 ही, एक इलेक्ट्रान पर आवेस, माइनस ही, तो दस इलेक्ट्रान पर आवेस, माइनस टेने, अब जोड़ दो कुल आवेस, अब क्या जोड़ दो मेरे हीरो, कुल आवेस, बताओ, जोड़ लोगे, प्लस 11 ही, माइनस टेने, तो क्या आ गया प्लस ए तो क्यों का मान प्लस में आया कि माइनस में आया प्लस में आया अता परमाडू धना वेसित है कि परमाडू लडा वेसित हुआ परमाडू धना वेसित हुआ परमाडू धना वेसित हो गया तो मुझे एक एक सवाल का जवाब दो वीडियो अभी देखते रहो बाद में पॉस करके लिख लेना परमाड़ो धना वेसित हो गया अर्थात इलेक्ट्रान कम हुआ की अधिक हुआ तो परमाडू धना वेशीत है इसका मतलब इलेक्ट्रानों की कमी है कि इलेक्ट्रानों की अधिक्ता है अगर कोई बोलता है परमाडू धना वेशीत है इसपश्ट कीजिये तो काना परमाडू धनावे सीथ है क्योंकि परमाडू में जान से क्योंकि परमाडू के नाभिक में उपस्थित प्रोटानों की संख्या नाभिक के चारों और घूम रहे इलेक्टानों की संख्या से क्या है और दीखा है कौन दीखा है प्रोटान सिखा पा रहे हैं तुम क्या निकाल सकते हो प्रोटान की इलेक्ट्रान इलेक्ट्रान तो सुन लो एधना वेशित हुआ किसका मान बदलने से प्रोटानों की संख्या बदलने से कि इलेक्ट्रानों की संख्या बदलने से बोलो इरो तो कोई पूछे ता परमारू धना वेसित हुआ किसके कारण इलेक्ट्रान के कारण प्रोट्रान तो कुछ करी नहीं रहा है कर कौन रहा है इलेक्ट्रान तो परमारू धना वेसित है अर्थात इलेक्ट्रानों की कमी है कि इलेक्ट्रानों की अधिक्ता है तो परमारू धना वेसित हो गया इसके बराबर लिखना बाबू इलेक्ट्रानों की कमी इलेक्ट्रानों की कमी यह सब बाबू लिखना है अब वीडियो पॉस करो लिख लेना क्लिया क्या सिखे क्या सिखे परमाडू धनावेसित है किसके कारण इलेक्ट्रानों की कमी के कारण प्रोटान के बारे में क्यों नहीं बोल ले प्रोटान के मतला पहले भी 11 है बाद भी 11 है उसकी संक्यान घट रही है न तो बाबू किसकी वज़ा से परमाडू धना वेसित हो रहा है किसके कम अधिक होने से परमाडू धना वेसित हो रहा है एक एक एलेक्ट्रान क्या किया गया एक एक एलेक्ट्रान अगर बावु परमाडू के एक अच्छा से एक इलेक्ट्रान निकाल लिया गया तो इलेक्ट्रानों की संक्या क्या हो गई कम हो गई कम होने के करण परमाडू धना वेसित हो गया तो अगर कहीं बागु सुन लो फिजिक्स में अगर कहीं धना वेसित की बात हो रहा है परमाडू धना वेसित है इसका मतलब क्या है तो क्या बोलोगे इलेक्टरानों की कमी है इलेक्टरानों की कमी क्या प्रदसित करता है परमाडू धना वेसित है क्या बाबू इलेक्टरानों की कमी क्या प्रदसित करता है इलेक्टरानों की कमी है पॉस करके इतना लिख लो लिख लिए हो गए अब चलिए आगे बढ़ते हैं सर क्या बढ़ते हैं आगे सिखा दिए परमारू धना वेसी तिसका मतलब क्या हुआ इलेक्ट्रानो की कमी हो गई नहीं न आया आगया अब देखो अगला अगली बात समझनी है अगली बात समझो ज्यान सुनना है अच्छे से अब ज्यान सुनना अच्छे से बाबू अब ये बात अच्छे समझना सवाल का नंबर आ रहा है अब यह जो फार्मूला बताएंगे ये फार्मूले पूरे इलेक्ट्रिक पूरे मैगनेट में हर जगा कदम कदम पर यूज होगने वाला है अब बाब क्या बताने वाला ध्यान सुनो ध्यान से कितना इलेक्ट्रान निकाला गया एक इलेक्ट्रान जर निकाला गया तो आवेस कितना हुआ प्लस ए कितना हुआ प्लस ए ध्यान से ध्यान से बाबु एदा मक्छे से clear कर लो तुम लोग ज्यान से एक एलेक्ट्रान निकालने पर एक एलेक्ट्रान निकालने पर इलेक्ट्रान निकाल लिए तो इलेक्ट्रान कम हो गया क्या दिख हो गया इलेक्ट्रान कम हो गया तो धन आवेसित किरे आवेसित धन आवेसित अगर बाबु कहीं धन आवेसित है समझ जाना इलेक्ट्रानों की इलेक्ट्रानों की संख्या कम है यह बाबु समझा नहीं पा प्लस ए पर आवेस क्यू बराबर प्लस ए अब आगे ध्यान से अब इसको मिटाते हैं यह सब लिखते चलो के तुम लो अब ध्यान से अब अगला फिर बनाओगे प्रोटान किसे कितनी है 11 इलेक्ट्रान कितना है 11 अब सुनो ध्यान से बाबू इंपार्टेंट बाद चल ला है अब इसमें से मैंने दो इलेक्ट्रान क्या किया निकाला माइनस टू लिखा गया है तो कितना था 11 दो इलेक्ट्रान मैंने क्या किया निकाल दिया अब बताओ इलेक्ट्रान कितने हो जाएंगे अब बताओ ध्यान से प्रोटान की संगया पहले कितनी थे बाद में कितनी रहेगी क्यों प्रोटान की संगया कि बदलती नहीं है अर्थात किस किस है कितनी होगी बाबू इग्यारा अर्थात प्रोटान से कोई लेना देना नहीं है निस्क्री आदमी है हाँ बाव मस्त नहीं है ऐसे लोगों बोलते है निस्क्री आदमी है किसी काम का आदमी नहीं है निकम्मा अब गाना मत गाने लगा निकम्मा किया इस दिन ले आप सुनो बहुत ध्यान से अब मैंने क्या किया ध्यान से अब मैंने कितना इलेक्टान निकाल दे बाबो दो बताओ एक प्रोटान पे कितना वेश प्लस ए तो इग्यारव प्रोटान पे कितना वेश प्लस इलेवेन ए या तो इग्यारव बोलो या तो इग्यारव बोलो दोनों अगने दी बोलो यह हिंदी बोलो, प्लस 11E, चलो कोई बात नहीं, जा रही सही है, एक एलेक्ट्रान में कितना आवेस होता है, माइनस E, अब कितना है बाबु, निकानने की बात कितना है, 9, तो बताओ कितना आवेस हुआ, माइनस 9E, आब बताओ कुल आवेस निकालो तो, तो पहले कितना था ग्यारत अब कितना है नौ कम है कि अधिक है पहले ग्यारत है ना अब कितना हो गया तो इलेक्टार कम हुआ कि अधिक हुआ अरे बोलो इड़ो कम हुआ तो कुल आवेस निकालते हैं कुल आवेस जोड़ लेते हो प्लस 11 नहीं माइनस 9 नहीं कितना कैसा आवेसित हो गया धना वेसित का मतलब आवेस धन होता है अगर आवेस का मान पाश्टी वो तो परमाडू धना वेसित है फिर से लिखते हैं परमाडू धना वेसित है तो बताओ परमाडू धना वेसित क्यों हुआ प्रोटान की वज़ा से की इलेक्ट्रान की वज़ा से यह तो प्रोटान तो निकम्मा है गरिया दो साले को निकम्मा है तो बाबू बिचारा कौन मेहनत कर रहा है निकल अंदर बार कौन कर रहा है इलेक्ट्रान तो बाब परमारू धना वेसी था है किस के वज़ा से इलेक्ट्रान की वज़ा से तो इलेक्टरान के कम होने के वाज़ा से परमारुधना वेसीत है बराबर इलेक्टरानों की क्या है? कमी है अपने बाबू अपने रफपर से उतारते भी जाएंगे अब ध्यान सुनिएगा प्लीज बाबू ध्यान सुनिएगा ध्यान से नहीं तो बाबू जो सिखाना चाहते उन नहीं सिख पाओगे कितना इलेक्टरान निकाले तो दो इलेक्टरान निकालने पर कितना आवेस आया प्लस टूई अब मेरी बात समझ रहे होगी मैं क्या कहना चाहता हूँ समझ गए सर किसी परमाडू से तीन इलेक्टरान निकाला जाए तो आवेस बोलो प्लस थ्री की मारस थ्री तो कहो कि सर इलेक्टरान क्या कर रहे है तो इलेक्टरान निकाले इस इलेक्ट्रान क्या हो जाए रहा है? कम, इलेक्ट्रान कम हो गए तब परमाडू कैसा आवेसी थै? अर ठाथ क्यों कामान कितना हुआ? प्लस 3E कैसा लगा? सर, चार इलेक्ट्रान मिकाले पर आवेस क्यों बराबर कितना होगा? प्लस 4E कन्फर्म तो सुन लो, प्लस 4E का मतनब क्या हुआ? चार इलेक्ट्रान निकाला गया? अर ठाथ चार इलेक्ट्रानों की? कमी है चार इलेक्ट्रानों क्या है? अरी बाबू, पहले कितना था? ज्यान ज़्यान जब पहले कितना था? दो क्या किये? कितना हो गया? दो क्या किये कितना हो गया कितना कम हो गया तो दो इलेक्टरान निकाल दिये तो निकालने का मतलब क्या हो दो इलेक्टरान कम हो गये जितना सुनलो जितना इलेक्टरान निकालो उतना क्या होता जाएगा कम हो जाता है तो निकालने का मतलब क्या बाबू कमी समझे तो सुन लो ऐसे समझोगे एई रो ऐसे समझोगे एक इलेक्ट्रान निकालने पर आवेस क्यो बराबर प्लस या एक इलेक्ट्रान की कमी एक इलेक्ट्रान की कमी जहां निकालना है वहां मतलब क्या निकालना मतलब क्या होता है कम एक इलेक्ट्रानों की कमी है तो आवेश क्या होगा प्लस दो इलेक्ट्रान निकालने पर आवेश तो दो इलेक्ट्रान निकला मतलब दो इलेक्ट्रानों की कमी है तो दो इलेक्ट्रान निकालने पर आवेश क्यों बराबर प्लस टूई तीन इलेक्टरान निकालने पर क्यों बराबर प्लस थ्री चार इलेक्टरान निकालने पर क्यों बराबर प्लस फोरी तो अगर कहीं लिखा क्यों बराबर प्लस फोरी इसका मतलब परमाडों से कितना इलेक्टरान निकाला गया है चार इलेक्ट्रान, जितना इलेक्ट्रान निकाला जाता है, उतने इलेक्ट्रानों की कमी होती है, अर्था चार इलेक्ट्रानों की क्या है, कमी है, समझें, अब इसा डाड, अगर पाच इलेक्ट्रान निकालने पर आवेस क्यों बराबर, प्लस फाइपी, या पाच दालोगे उतना ही क्या होगा कम होगा सिखा पा रहे हैं डाट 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 कोई पुछा यन इलेक्ट्रान निकालने पर कुल आवेस क्यू बराबर क्यू बराबर प्लस एन ए क्यू बराबर आइस्टार लगा करोगे रुकी अभी इंपार्टेंशी जाने वाली है इसको क्या करते हैं मिटाते हैं हाँ मिटाते हैं वह देखें पैसा दिया है न आप लो तो पढ़िए हाँ अब ज्यान से इस्टार लगा ये इदर इस्टार क्यू बराबर प्लस एन ए हुआ ज्यान से अब ज्यान से निकानने का मतलब उतना की क्या हो गई कमी एक इलेक्ट्रान निकलेगा तो एक इलेक्ट्रान की कमी होगी दो इलेक्ट्रान निकलेगा तो दो इलेक्ट्रान की कमी होगी तीन इलेक्ट्रान निकलेगा तो तीन इलेक्ट्रान की कमी होगी चार इलेक्ट्रान निकलेगा तो चार इलेक्ट्रान की कमी होगी तो एक इलेक्ट्रान की कमी के कारण आवेस क्यों बराबर? प्लस फोरी अगर कहीं भी बाबु सुन लो अगर कहीं प्लस लगा है ज्यान से प्लस लगा है इसका मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रानों की कमी कि इलेक्ट्रानों की अधिक्ता तो प्लस का मतलब आज से क्या सिखोगे? इलेक्ट्रानों की कमी अयन बता रहा है उसकी संख्या इलेक्ट्रानों की कमी कितने इलेक्ट्रानों कमी है बाबु? आज से सुनो जहाँ प्लस लगा हो अपने समझ जाओगे वहाँ इलेक्ट्रानों की क्या है कमी है यन क्या बता रहा है इलेक्ट्रानों की संख्या यन क्या बता रहा है यन बता रहा है कि इतने इलेक्ट्रान निकल गए है यन बता रहा है इलेक्ट्रानों की संख्या कितने इलेक्ट्रान क्या हुए है समझें ज्यान से दो बाते सिख लिए ज्यान से प्लस क्या बताता है इलेक्ट्रानों की कमी अईर बताता है कौन संख्या कमी की क्या दिखता की कमी की इलेक्ट्रानों की कमी तो जहां प्लस होगा समझ जाना माई उस पर परमाडू में इलेक्ट्रान क्या है कम है कितने इलेक्ट्रान कम है इलेक्ट्रानों की संख्या कितनी कम है तुटर दोगे एन कम है क्लियर अब सुनल बाबो अब इसको हम कन्क्लूड करते हैं कि अगर किसी परमाडू से क्या निकालोगे इलेक्ट्रान इलेक्ट्रान निकालने से इलेक्ट्रानों क्या हो जाएगी कमी इलेक्ट्रानों की कमी हो जाने से परमाडू क्या हो जाएगी धना वेसी तो क्यों बराबर प्लस या नहीं जहां लिखा हो इसका मतलब प्लस क्या बता रहा है प्लस क्या बता रहा है कि उस पर माडू मेरे प्रानों की क्या है कमी और कितना कम है N कम है आई यह कमान पता है 1.6 गुड़े 10 के पावर माइनस 19 कुला समझा दिये होंगे यह सब बाबू आपके कहां होना चाहिए रफ कापी पे होना चाहिए जब अच्छे से कर लोगे तब बाबू भी लिखवा अभी क्या कर रहा है समझा रहा है अभी धना वेसी सिखे अब क्या सिखने वाले है रिडाव यसी सिखने वाले कैसा लगा समझ में आया आज के लिए बस